नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त vivek gogna। दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं सूर्य और शनि ग्रह के नक्षत्र परिवर्तन के बारे में। अभी सूर्य धनु राशि में गोचर कर रहे हैं और शनि अपनी कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, लेकिन 11 तारीख को सूर्य जो है अपने ही उत्तराषाढ़ा नक्षत्र की यात्रा पर चले जाएंगे। रही बात शनिदेव की, तो शनिदेव शतभिषा नक्षत्र के दूसरे चरण में प्रवेश करेंगे। सूर्य और शनि दोनों ग्रहों की स्थिति में बदलाव का असर जो है सभी 12 लग्नों पर देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ लग्न ऐसे हैं जिनके लिए यह समय काफी शुभ रहने वाला है। अटके हुए काम बनते चले जाएंगे। इन लग्न वालों के व्यक्तियों का भाग्य जागृत होगा, जीवन में धन और लाभ की प्राप्ति होगी, हर काम में इन लग्न वालों को सफलता मिलने जा रही है। तो आइए जानते हैं ऐसे कौन से लग्न हैं जिनको शनि और सूर्य देव की कृपा मिलने से उनका समय बदलने वाला है। लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो Vedic astrology से रिलेटेड हो या फिर KP या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी जो समय समय पर हम आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा। तो चलिए दोस्तों जानते हैं ऐसे कौन से लगन लकी है जिनको सूर्य और शनि के नक्षत्र परिवर्तन से लाभ होने जा रहा है। सबसे पहले जो लकी लगन है वह है मेष। मेष लग्न वालों के लिए दोनों ग्रहों के जो फेरबदल होने वाला है उससे काफी लाभ मिलने की संकेत मिल रहे हैं और इस दौरान सभी अटके हुए इन लोगों के काम बनेंगे। सूर्य की मदद से आपका भाग्य चमक उठेगा। दोनों ग्रहों के प्रभाव से कैरियर से लेकर व्यापार में सफलता प्राप्त होगी। परिवार से लेकर मित्र और रिश्तेदारों में मान सम्मान बढ़ेगा, उनका साथ मिलेगा, हर तरफ आपकी प्रशंसा होगी। वहीं धन के मामले में ये बेहद अच्छा जो है समय आने वाला है। धन की प्राप्ति होने के साथ साथ बैंक बैलेंस में भी बढ़ोतरी होगी। इसके बाद जो शुभ लगन है वह है सिंह। दोस्तों सिंह लगन वालों के लिए सूर्य और शनि का नक्षत्र परिवर्तन जो है काफी शुभ फलदायक साबित होने वाला है। शनि देव के पॉजिटिव प्रभाव से रिश्तों में सुधार होगा, पारिवारिक स्तर पर खुशी का माहौल होगा, व्यापार से लेकर नौकरी में आपके काम की प्रशंसा की जाएगी। हाथ में लिया गया काम चुटकियों में पूरा होगा। अपने उच्च अधिकारियों का आपको सहयोग मिलेगा। व्यापार है तो कोई बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ लग सकता है। पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। समाज में मान सम्मान की बढ़ोतरी होगी। धन लाभ के पूरे योग बनेंगे। भाग्य का सितारा चमकता रहेगा। अनुभवी लोगों से नई नई जानकारी आपको इस दौरान मिलेगी। इसके बाद जो शुभ लगन है दोस्तों वह है तुला। तुला लगन वालों के लिए सूर्य और शनि का नक्षत्र परिवर्तन बेहद शुभ दायक रहने वाला है। जीवन पर पॉजिटिव प्रभाव पड़ेगा। पारिवारिक स्तर पर रिश्ते मजबूत होंगे। नजदीकी लोगों से चल रही गलतफहमियां दूर होंगी। मान सम्मान की बढ़ोतरी होगी और आत्मविश्वास आपका बढ़ेगा। शादीशुदा जीवन में संबंध जो है मधुर होंगे। आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। अगर आप कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए काफी शुभ रहने वाला है। ऑनलाइन गतिविधियों से बेहतरीन जानकारी आपको मिलेगी इस दौरान। सामाजिक जो सीमाएं हैं वो आपकी बढ़ेंगी। व्यक्तित्व में जो है आपका विकास देखने को मिलेगा। इसके बाद जो शुभ लगन है दोस्तों वह है मकर।
मकर लग्न वालों की सामाजिक स्थिति में सुधार होगा। मित्रों और सगे संबंधियों का सहयोग मिलेगा। कैरियर को सुधारने और नए संबंध बनाने का उचित समय है ये। व्यापार में नई प्लानिंग करने और अपनी कुशलता को निखारने का उचित समय है ये। ये समय इन्वेस्टमेंट के लिए भी काफी अच्छा रहने वाला आप लोगों के लिए। अपने आर्थिक लक्ष्यों को पूरा करने के लिए बजट बनाएं और उनका आप पालन करें। सबसे लास्ट में जो लकी लगन है दोस्तों वह है मीन। सूर्य और शनि के नक्षत्र परिवर्तन से आपके जीवन को सफलता और सुखों से यह जो परिवर्तन होने जा रहा है भर देगा। सफलता पाने के लिए ज्ञान और शिक्षा के प्रति आपकी रुचि महत्वपूर्ण होगी। अपने कौशल को निखारने और नई योजनाओं को अपनाने का यह सबसे बेस्ट समय होगा। लव लाइफ आपकी अच्छी रहेगी और जीवन साथी के साथ आपके संबंध जो है मधुर बनेंगे। तो दोस्तों ये हैं शुभ लगन जिनको सूर्य और शनि के नक्षत्र परिवर्तन से जो है स्थिति में सुधार होगा, नेम फेम की प्राप्ति होगी, बिगड़े हुए काम बनेंगे, पुराने जो भी आपके लक्ष्य हैं उनको आप इस दौरान पूरा करने में सफल रहेंगे। तो दोस्तों ये थी जानकारी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां रख सकते हैं। और जल्द ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।